क्या आप लोग जानते हो कि ये रेल की ट्रैक पर ये पत्थर क्यों होते हैं और जो कोच होते हैं रेल के उनके पीछे एक्स क्यों होता है? आप लोग सफ़र तो कर लेते हो लेकिन आपको इन बारे में पता नहीं है कि इनके पीछे एक्स क्यों लिखा होता है और पटरियों पर पत्थर क्यों बिछे होते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। अगर ये पत्थर ना हो तो train पटरी पर चल ही नहीं पा रही। ये आपको जो मैं आपको शो कर रहा हूँ ये वाइट वाइट रंग की, ये एक स्लीपर होते हैं, मतलब कि इनसे पत्थर होते हैं उनके ऊपर स्लीपर होते हैं। अगर ये पत्थर ना हो तो ये जो स्लीपर होते हैं ये अलग अलग हो जाते हैं। ये पत्थर ही है जो इनको जोड़ के रखते हैं, कंबाइन करके रखते हैं। कई लोग सोचते होंगे ये पत्थर है, पत्थर लोग ऐसे बिछा देते हैं। नहीं, आप बिल्कुल गलत सोचते हो। अगर ये पत्थर ट्रैक पर ना बिछे हो तो आपकी train इन ट्रैक पर चल ही नहीं पाएगी।
जो इनका मेन काम करता है, मतलब कि पत्थर train का जो लोड होता है वो सारा ले लेता है अपने ऊपर।
और इन छोटे छोटे पत्थरों का एक काम और भी होता है। ये जो आप घास देख रहे हो, ये घास ट्रैक पर आप देखना कभी भी नहीं होगी, क्योंकि ये पत्थर है, ये पत्थर इन घास को आने देते। आप घास वहाँ देखोगे जहाँ पर ये पत्थर नहीं होंगे।
अब हम बात करते हैं एक्स के बारे में भी। Train के कोच के पीछे एक्स क्यों लिखा होता है? आप लोग सफ़र भी करते हो, अगर किसी को पता हो तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर किसी को नहीं पता तो मैं बताऊंगा, मैं इसलिए हूँ।
जब train अपने स्टेशन से चली जाती है तो पीछे स्टेशन मास्टर train को देखता है। अगर train के पीछे एक्स लिखा होगा तो वो समझ लेगा कि train के कोच पूरे हैं, और अगर train के पीछे एक्स ना लिखा हो तो वो उस train को वहीं रोककर उसके पीछे कोच जोड़ देते हैं।
आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। Thanks for watching my video.